Hello, welcome back sir. आज का टॉपिक मैं देखूंगा method of arc extinguish. Okay, arc को ये लैंग्वेज में, थ्योरी लैंग्वेज में इसको डाल दूंगा ताकि थ्योरेटिकली एक एक पॉइंट मेंशन हो जाए। इससे पहले हमने पूरे ही आर्क पार्ट ए में यानी मेथड ऑफ ARC Extinguish में एक एक चीज़ हमने एनिमेशन पिक्चर के हेल्प से आपको हर एक चीज़ डिस्कस ऑलरेडी क्लास के अंदर हमने करा है। ओके, सो अब मैं अगर बात करूं सर, तो अब ARC Extinguish के कुछ थ्योरेटिकल पॉइंट्स जो नोट डाउन करने वाले हैं उनके बारे में चर्चा कर लेता हूं पॉइंट बाय पॉइंट, ताकि ये आपको नोट डाउन करने में आसानी होगी। आइए सर मैं इसके बारे में चर्चा करता हूं, method of ARC Extinguish. Okay, आइए तो इसको सर एक बार इसके सारे मेथड को डिस्कस कर लेता हूं। आइए सर इसके सारे मेथड को डिस्कस कर लेता हूं। आइए, मेथड क्या है? मेथड ऑफ ARC Extinguish दो मेथड थे, लास्ट वीडियो में हमने बता रखा था। पहला है high resistance method, high resistance method, resistance को बहुत ज्यादा कर दिया जाए। दूसरा है लो रेजिस्टेंस और करंट जीरो मेथड। सो ये क्या है जिससे आर्क को एक्सटिंग्विश किया यानी बुझा दिया जाए। ओके, सो पहले लेक्चर में I hope एक एक चीज क्लियर होगा। अब तो बस पढ़ना है, चीजों को बोलना है कि ये होता है, सब दिमाग में बैठ जाएगा। ओके, हाई रेजिस्टेंस मेथड क्या होता है सर? पहला मेथड है high resistance method. What is this? यानी आर्क को बुझाने के लिए हाई रेजिस्टेंस मेथड का क्या मतलब है, हाई रेजिस्टेंस क्या करना है समझिए। In this method the arc resistance is made to main to increase with the time. इस कंडीशन में क्या करना पड़ेगा सर, आर्क के रेजिस्टेंस को टाइम के कॉरेस्पॉन्डिंग इंक्रीज करना पड़ेगा। यानी सिर्फ दूरी से काम नहीं चलेगा, दूरी बढ़ तो रही है, उसके अलावा आर्क का उसका लेंथ बढ़ाइए, उसका क्या कीजिए, लेंथ बढ़ाइए। मतलब जो आर्क था उसका लंबाई बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, तो वो आर्क बुझने की कोशिश करेगा। आपने देखा था ना वीडियोस में, मैंने ऑलरेडी दिखाया था कि वो आर्क जो था पहले जो दो मेटल कॉन्टैक्ट के बीच आर्क प्रोड्यूस हो रहा था, आर्क प्रोड्यूस हो रहा था, तो यहाँ से एयर ब्लास्ट जो कराया तो इसकी लेंथ ऐसे ऐसे आर्क बहने लगा। सो लेंथ बढ़ेगा तो इसका रेजिस्टेंस जो आर्क का रेजिस्टेंस जो है वो किसका, आर्क का, वो इंक्रीज करेगा। कब? जब लेंथ इसका बढ़ने लगेगा। ओके, तो इससे भी क्या होगा, आर्क कमजोर पड़ेगा। So to maintain time with time, so current is reduced to the to a value sufficient to maintain the arc, जिससे क्या होगा, करंट रिड्यूस कर जाएगा। अगर लेंथ की बढ़ाओगे सर आप उसके स्पार्किंग के लेंथ को बढ़ाओगे, यानी उसकी जो पहले नज़दीक से स्पार्क जल्दी हो जाता है, अब स्पार्क का लेंथ बढ़ाओगे ऐसे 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 घूम के आ रहा है तो लेंथ बढ़ेगा, तो इससे क्या होगा, वो करंट का वैल्यू रिड्यूस करेगा, जिसके कारण वो लगातार आर्क स्ट्राइक हो रहा है वो रिड्यूस करेगा। ओके, सो रिड्यूस करेगा, जिसके कारण sufficient to maintain the arc, जो करंट को लगातार मेंटेन किया हुआ है, आर्क को लगातार मेंटेन किया हुआ है।
Consequently the current is interrupted. इसके बाद कंसिक्वेंटली क्या होता है, करंट इंटरप्ट होगा यानी ब्रेक कर जाएगा और दी ARC Extinguish, इसके कारण क्या होगा, आर्क बुझ जाएगा। ओके सर, आई होप, uh, उन चीजों को आप बहुत अच्छे समझ चुके होंगे, जो आई होप मैंने वीडियो में भी उन चीजों को अच्छे से जिक्र किया था। अगर किसी को लगता है कि अब भी सर वो चीज़ें आपको क्लियर नहीं है वीडियोस में, मैं एक बार फिर से आपको वो चीज़ें दिखाता हूँ। ARC Extinguish वाला ये देखिएगा,
At which the contacts separate is important, because the faster the contacts open.
देखिए दूरी बढ़ा आर्क नहीं हुआ है ना, तो दूरी बढ़ाने के साथ साथ आपको क्या करना पड़ा सर, दूरी बढ़ाने के साथ साथ ये देखिए आर्क बुझा ना, ये, ये तो लेंथ को और बढ़ाइए। एक और प्रोसेस आपको दिखाया था कि इस लेंथ को क्या किया गया, और दूर ले जाया गया, और दूर ले जाया गया, ऐसे इतना दूर, इसी वीडियो में था, मैं दिखा भी देता हूं। ये देखिए और दूर लेंथ बढ़ाए ना, ये आर्क की लेंथ बढ़ाने से सर समझिएगा, ये आर्क का लेंथ जितना बढ़ाना तो उससे लेंथ बढ़ने से क्या हो गया, इसका रेजिस्टेंस बढ़ गया, मतलब कि करंट अब उतना दूरी पे जो फ्लो होगा उस रेटिंग से नहीं होगा कि जो आर्क को लगातार मेंटेन कर पाए। इसीलिए लेंथ बढ़ने से आपके आर्क का प्रतिरोध, आर्क का प्रतिरोध भी बढ़ जाता है। इसीलिए स्पार्क किया जाता है, ब्लास्ट कराया जाता है कि ये घुसते रहे, लेंथ बढ़ जाए, या फिर इसको और आगे से घुमा के लाओ, इस तरीके से। क्लियर? चलिए सर, नाउ क्या बोला, तो ये हाई रेजिस्टेंस आपने इस तरीके से आपको मेंटेन करना है, हाई रेजिस्टेंस इस तरीके से आपको मेंटेन करना है। अब दूसरी बात, नाउ द प्रिंसिपल क्या बोला है, the principal disadvantage of this method, इस इस मेथड की क्या डिसएडवांटेज है, is that enormous energy is dissipated in the arc. इस कंडीशन में क्या कहता है प्रिंसिपल, जो डिसएडवांटेज क्या है, is this method enormous energy, जो इसकी एनर्जी है is dissipated in the arc, arc में डिसिपेट हो जाता है बहुत ज्यादा मात्रा में आपका, इसका मतलब बहुत ज्यादा में एनर्जी आपका डिसिपेट किसमें हो जाता है सर, आर्क के रूप में आपकी बहुत ज्यादा एनर्जी डिसिपेट हो जाती है। देयरफॉर इसीलिए it is employed only in DC, इसीलिए ऐसा मेथड जो होता है किसमें इंप्लॉय किया जाता है, only DC circuit breaker, lend low capacity AC circuit breaker. Okay, इसीलिए ऐसा मेथड जो किसमें यूज की जाती है, only DC circuit breaker, lend low capacity AC circuit breaker.
यहां पे समझिए ये वर्ड कैसा किया है, थोड़ा सा mistake. Only used in DC circuit and okay and low capacity AC circuit. मतलब ऐसे मेथड जो होते हैं जहां हाई रेजिस्टेंस मेथड यूज किया जाता है वहां पर आपकी क्या एम्प्लॉयड इन डीसी, ऐसे मेथड को डीसी में उपयोग किया जाता है और अथवा एंड, इस चीज को ध्यान रखना, and okay and low capacity of AC circuit. AC circuit की लो कैपेसिटी में और या फिर डीसी हाई रेटिंग के डीसी सर्किट में ऐसा Circuit ब्रेकर का उपयोग किया जाता है जिसमें हाई रेजिस्टेंस मेथड उपयोग किया जाता है। अदरवाइज एसी में, चूंकि डीसी में तो करंट जीरो वाला चीज आएगा ही नहीं, तो करंट जीरो वाला की फेनोमेना ऐसे चलता है तो वो एसी के लिए सूटेबल ये रहा, ये रहा मेथड एसी के लिए ज्यादा सूटेबल और ये डीसी के लिए ज्यादा सूटेबल। हालांकि इसमें एसी के लिए भी ये यूज में लाए जाते हैं, लेकिन डीसी के लिए सूटेबल पहले वाला, और लो रेजिस्टेंस या current zero method, current zero हमेशा एसी में ही हो सकता है, डीसी में तो करंट कभी जीरो होता ही नहीं। ये देखिए हमेशा कांस्टेंट वैल्यू। क्लियर ना? दूसरा पॉइंट स्क्रीनशॉट ले लेंगे सर उसका बढ़िया से। अब है कि कौन कौन से मेथड से हाई रेजिस्टेंस किया जाता है। रेजिस्टेंस को आप वैल्यू जो है बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं, उसके मेथड कौन कौन से हैं समझिएगा। The resistance of the arc may be increased by, arc का रेजिस्टेंस जो है कैसे बढ़ाया जाता है, लास्ट में भी हमने क्लास क्लास में आता है, by lengthening of arc, arc की लेंथ बढ़ा के आर्क का रेजिस्टेंस बढ़ाया जाता है। लास्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया था जब फॉर्मेशन बताया था। Cooling of the arc, sir अगर कोई बहुत हाई टेम्परेचर है तो कूलिंग का कुछ ऐसा प्रोसेस करिए जिससे क्या होगा, आर्क ठंडा पड़ेगा, यानी आर्क बुझेगा। ओके, तीसरा reducing the cross section of the arc. Sir cross section मतलब एक मोटा कंडक्टर, समझिए सब लैंग्वेज में बाकी लिखा हुआ है, इसको आप लोग नोट डाउन करेंगे। देखिए एक मोटा कंडक्टर है, ये तब ज्वाइंट है, मोटा कंडक्टर ज्वाइंट है, तो इसका क्या क्रॉस सेक्शनल एरिया बहुत ज्यादा है, क्रॉस सेक्शनल एरिया बहुत ज्यादा है। सो क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या कहता है, रिमूव करिए, स्मॉल करिए। ये देखिए ऐसा इतना मोटा ऐसा, सो, ऐसे कंडीशन में आर्क जो होगा क्या होगा सर, पतला हो जाएगा। आर्क क्या हो जाएगा, पतला हो जाएगा। और आर्क पतला होगा तो इससे भी आर्क बुझेगा। बहुत हैवी आर्क, आर्क मोटा, अगर आर्क का क्रॉस सेक्शन बहुत मोटा होगा तो वो जल्दी बुझेगा नहीं, और जितना पतला होगा वो उतना ही जल्दी बुझेगा। Okay, so reducing the cross section of the arc. Okay, cross section जैसे जीरोक्स बोलते हैं ना, एक्स आर ओ एक्स जीरोक्स, वैसे क्रॉस सेक्शन। नेक्स्ट, ये सब पॉइंट है, ये आपको लिखा हूं मेंटेन ताकि लिखने के लिए आप लोग को जरूरी होता है इसीलिए, अदरवाइज सिर्फ ये पॉइंट काफी है, जितना कराया हूं वो लिखने के लिए काफी है। Next, splitting the arc.
आर्क को बांट दीजिए, उससे भी क्या होता है आपका आर्क बुझ जाएगा, रेजिस्टेंस परिपथ का बढ़ जाएगा तो आर्क बुझेगा। स्प्लिटिंग मतलब जब कोई कंडक्टर है, जब कोई कंडक्टर है, अब यहाँ पे ऐसा चैम्बर का निर्माण करिए, ऐसा चैम्बर लोहे का निर्माण कर दीजिए सर, ऐसा चैम्बर यहाँ पे निर्माण कर दीजिए कि जो आर्क यहाँ से यहाँ फ्लो कर रहा था वो यहाँ से यहाँ ना फ्लो करके, जो आगे यहाँ से यहाँ फ्लो कर रहा था वो यहाँ से यहाँ ना फ्लो करके कैसे फ्लो कर जाए सर, ये इससे ऐसे चैम्बर में घुस के, है ना, ताकि लेंथ हो गया इधर, चूंकि यहाँ एयर का प्रेशर पड़ेगा तो आर्क अंदर अंदर घुसेगा तो आर्क की लंबाई बढ़ जाएगी, तो इससे आर्क का रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, और रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो सर आपका आर्क एलिमिनेट हो जाएगा। आर्क क्या होगा, एलिमिनेट हो जाएगा। So these are the important points कि कैसे आर्क का रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस इस आर्क का कैसे इंक्रीज करा जाए। तो I hope ये एक मेथड है जो मोस्टली डीसी में अप्लाई किए जाते हैं, एसी के छोटे रेटिंग में और डीसी के हायर रेटिंग में भी ऑपरेट किया जाता है। लेकिन एसी के लिए सबसे बढ़िया ऑपरेशन जो होता है सर वो करंट जीरो मेथड या लो रेजिस्टेंस मेथड। ये है दूसरा प्रोसेस हमारे लिए, low resistance method. The low resistance और या current zero method. Current zero मतलब सर्किट को तब ट्रिप करा, देखिए हायर करंट रहेगा तब आप सेपरेट करोगे तो बहुत स्पार्क होगा। तो कब सेपरेट कराइए सर, कहता है हर साइकिल में सर्किट क्या होता है, एक बार तो जीरो होता ही, यहाँ करंट जीरो होता ही है, इसको क्या बोलेंगे, जीरो करंट। और जैसे ही करंट यहाँ पे जीरो होगा रिले उस टाइम ऑपरेट करा दीजिए, स्पार्किंग कम होगी। हो सकता है फिर अब करंट तुरंत बढ़ेगा तो रीस्ट्राइक कर जाएगा, जो अभी जीरो हुआ वो रीस्ट्राइक करने की कोशिश करेगा, तब तक वहां पे कूलिंग प्रोसेस या फिर आ, आप स्प्लिटिंग प्रोसेस या कुछ और ब्लास्ट करवा दीजिए, उससे फिर क्या हो जाएगा, इस मेथड से आपका फिर आर्क हट जाएगा। सो, क्या बोला, current zero is employed for arc extinction in AC circuit. AC circuit में ही ऐसा हो सकता है सर। ये मेथड किसके लिए यूज किए जाएंगे, स्पेशली फॉर एसी सर्किट। क्यों? क्योंकि सर जीरो करंट तो एसी में ही हो सकता है, वेव फॉर्म उसका क्रॉस करता है इससे। डीसी में तो ऐसा होता नहीं, डीसी में तो देखिए वेव फॉर्म कैसा होगा, ऐसा, तो यहां तो ये चीज वैलिड होगा ही नहीं। In this method the arc resistance is kept low until current zero. इस कंडीशन में क्या होता है, आर्क रेजिस्टेंस केप्ट, हमेशा आर्क का जो प्रतिरोध होता है वो लो होता है। आर्क का प्रतिरोध क्या होता है, वो लो होता है अनटिल करंट बिकम जीरो। मतलब देखिए कंडक्टर तब तक जुड़ा रहेगा जब तक क्रॉस जीरो से नहीं करेगा। मतलब जब आपका करंट इतना ज्यादा गुजर भी रहा है, मान लो इस पोजीशन पे फॉल्ट हो गया, मान लो यहाँ पे फॉल्ट हो गया तो करंट इतना है, अब ये तो बहुत कम सेकंड में, बहुत, अब ऐसा नहीं कि आधा घंटा लग जाएगा यहाँ तक, तब तक फॉल्ट हुआ जल जाएगा, सब कुछ डैमेज होगा, नहीं सर। यहाँ अगर फॉल्ट हो गया तो ये कहता है कि हेवी करंट है, यहाँ पे सर्किट मत ऑपरेट करने देना, जैसे ही करंट जीरो होगा वहां पे सर्किट ऑपरेट कर देना। सो, तो जब तक ये सर्किट ऑपरेट होगा उससे पहले यहाँ का प्रतिरोध क्या है जी, कम है। प्रतिरोध यानी कंडक्टर कॉन्टेक्ट में है तो प्रतिरोध कम है। ओके, यहाँ पे फॉल्ट होगा। सो, क्या कह रहा है इस मेथड में arc resistance is kept low until the current zero. जब तक करंट जीरो नहीं हो जाता तब तक उसको क्या, क्या कीजिए सर, रेजिस्टेंस को कम जीरो रखिए, मतलब दोनों कांटेक्ट में रहेगा। Where extinction of arc takes place naturally, जब तक कि एक्सटिंक्शन जो होगा, where the extinction of arc, जब आर्क बुझेगा, प्लेस नेचुरली, जब ऑटोमेटिक क्या करे प्राकृतिक रूप से वो क्या होगा, जीरो हो जाए, बुझ जाए। Okay, and prevented from restriking, और जैसे वो बुझ जाएगा इस प्लेस पे, जैसे करंट जीरो हुआ तब सर्किट ब्रेकर को हटाइए और तब क्या करिए, प्रिवेंट फ्रॉम रीस्ट्राइक। अब मान लो अगर वो हट गया, सर्किट ब्रेकर एक दूसरे से हट गया, तो मान लो दूरी जब जीरो पे हटने की कोशिश करा तो वक्त तो कुछ लेगा, मान लो तुरंत बहुत कम टाइम में इतना दूरी आया, धीरे धीरे और दूरी पे बढ़ेगा। सो जब कम दूरी है तब भी आर्क रीस्ट्राइक तो कर सकता है ना। मान लो जैसे करंट फिर तो बढ़ रहा है, ये नेगेटिव डायरेक्शन में फिर करंट तो बढ़ रहा है, ओके, या नेगेटिव डायरेक्शन में यहाँ फॉल्ट हो गया तो करंट जीरो जीरो हुआ तो ऑपरेट हुआ, फिर करंट यहाँ तो आया, करंट फिर तो सर्किट में लगातार बढ़ रहा है। सो, जब बढ़ रहा है तो आर्क रीस्ट्राइक ना कर जाए, इसलिए एक पॉइंट भी आएगा सर्किट ब्रेकर का, आर्क रीस्ट्राइकिंग, मतलब जीरो पे आपने सर्किट ब्रेकर सर्किट को एल में हटाया, उसके बाद वो आर्क चूंकि फिर बहुत करंट ज्यादा कम ज्यादा कम लगातार एसी में हो रहा है, सो वो रीस्ट्राइक ना कर जाए, उससे क्या करना पड़ेगा, प्रिवेंट फ्रॉम रीस्ट्राइकिंग। यहाँ वर्ड क्या आ गया सर, रीस्ट्राइक ना हो जाए, आर्क उत्पन्न हुआ यहाँ पे, आपने हटाया थोड़ा स्पार्किंग तो मारेगा ही, फिर वो रीस्ट्राइक ना कर जाए तो उसके लिए प्रिवेंट करना पड़ेगा। तो जीरो पे हटाया, चीजें हट रही है, अब क्या करो, प्रिवेंट करने के लिए एयर से ब्लास्ट कर दो, ऑयल रख दो, कुछ भी कर दो, तो वो फिर क्या होगा, स्पार्क नहीं करेगा। तो ये मेथड है। This method is employed in many of the modern AC circuit breaker. ये मेथड कहाँ पे यूज किए जा सकते हैं, किए जाते हैं सर एसी सर्किट में बहुत फ्रिक्वेंट यूज किया जाता है जीरो सर्किट ब्रेकर, या इसी को बोलते हैं लो रेजिस्टेंस, यानी जब फॉल्ट आ गया तब भी इसको कांटेक्ट में रहने दीजिए। और ऐसा नहीं है कि ये बहुत टाइम लेता है सर, मिली सेकेंड, आप पता है एक साइकिल कंप्लीट होने में कितना टाइम लेता है सर, 0.02 सेकेंड लेता है। मतलब हाफ साइकिल में ये कहीं भी फॉल्ट हुआ तो यहाँ पे जाके तो बंद होना ही है, सेपरेट होना ही है, तो मतलब 0.01 सेकेंड। अगर एक हाफ साइकिल में यहाँ भी फॉल्ट हुआ, यहाँ भी नहीं, मान लो इस पॉइंट में होगा, यहाँ होगा तो तुरंत ट्रिप कर जाएगा, इस पॉइंट पे भी हुआ तो 0.01 सेकेंड से भी कम टाइम लग रहा है उसको ऑपरेट होने में, तब तक में चीजें फटाक से ऑपरेट हो जाएगा। ओके, तो ये चीजें आपको समझनी होंगी। अब यह है कि रेजिस्टेंस को कैसे जीरो करा जाए। जब आपको रेजिस्टेंस को जीरो किया जाता है तो वैसे कंडीशन में प्रिवेंट कैसे किया जाता है, मतलब रेजिस्टेंस जीरो कर दिया, मतलब करंट जीरो पे वो हटा रहे हो, उसके बाद प्रिवेंशन देना पड़ेगा ना, एयर ब्लास्ट करना पड़ेगा, कूल रखना पड़ेगा, तभी ना री स्ट्राइक नहीं करे, नहीं तो री स्ट्राइक कर जाएगा। जैसे आप धीरे धीरे पता चला ठीक है जीरो हो गया, अब इतने लगा के छोड़ दिए, अरे इतना कर के छोड़ दिए तो फिर री स्ट्राइक करंट फिर तो बढ़ेगा, है ना, करंट फिर वैल्यू बढ़ेगा, करंट का बढ़ेगा तो वो तो फिर इस, इस दूरी पे आपको स्पार्क कर देगा। आर्क री स्ट्राइक, स्ट्राइक और री स्ट्राइक, दोबारा से स्ट्राइक कर रहे हैं, मतलब री स्ट्राइक, आर्क री स्ट्राइक कर सकता है। तो और प्रिवेंशन के लिए क्या क्या करना पड़ेगा सर, फिर लेंथनिंग ऑफ आर्क गैप। अब आपको क्या करना पड़ेगा, आर्क गैप को बढ़ाना पड़ेगा। जैसे री स्ट्राइक कर रहा है आर्क गैप को बढ़ाइए। सो मेटल को तब ओपन करिए, मेटल को तब ओपन करिए जब वो करंट जीरो पे रहा होगा, और तब उसके बाद फटाफट आर्क री स्ट्राइक ना करे तो length of the air gap increase करिए। हाई प्रेशर दीजिए, वहां पे जो हाई प्रेशर से डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बढ़ जाता है सर, जो कोई जो भी नॉर्मल एयर था वहां इतना एयर का प्रेशर दे दीजिए, उससे डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बढ़ जाता है। मतलब कि अगर 30 केवी में 1 सेंटीमीटर की दूरी पर स्पार्क कर रहा है, हाई प्रेशर हवा का दे दोगे झोंका तो 30 केवी पर भी, 30 केवी पर भी 1 सेंटीमीटर के गैप में वह स्पार्क नहीं कर पाएगा। तब उसको उतनी दूरी पे स्पार्क करने के लिए हो सकता है 100 केवी दे, देना पड़े। ओके, चलिए चीजें क्लियर है। इन सारे पॉइंट्स को आप नोट डाउन करके लिखेंगे। Next cooling, obviously current zero से हो गया, उसके बाद आर्क स्ट्राइक ना करे तो कूलिंग मेथड आपको अपनाना पड़ेगा, यानी ठंडा रहे, आर्क ना बढ़े, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने से ही आर्क का फॉर्मेशन हो जाता है। ब्लास्ट इफेक्ट, ब्लास्ट भी करना पड़ेगा, आपको पता है ब्लास्ट अगर आप करोगे और अलग अलग चैम्बर में उसको भगा दोगे उसके आर्क को, तो ये चीजें क्या होगी, आसानी से बुझ जाएंगी। तो ये these are the process to reduce और एलिमिनेट आर्क। ओके, तो I hope, मुझे नहीं लगता कोई कंफ्यूजन रह गया होगा, चीजें अच्छे से समझ आ गई होंगी। सब चीज को सर आप बढ़िया से नोट डाउन कर लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, और मिलते हैं सर अगले लेक्चर में। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।